अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Good morning to all students and welcome again in our online classes. History के इस चैप्टर में, चैप्टर नंबर नाइन में, जिसका नाम ही है स्वराज माटे संघर्ष, इसमें हम देख रहे हैं किस तरह से हिंदुस्तानी अवाम ने भारत में, भारत को आज़ादी दिलाने के लिए किस तरह से संघर्ष किए, जद्दोजहद किए और तब जाके भारत को आज़ादी मिली। इसी के सिलसिले में हमने लास्ट सेशन तक के 1942 में 1942 में हुई हिंद छोड़ो तहरीक को समझा था। आइए अब इस सेशन में हम नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं, जिसका नाम है सुभाष चंद्र बोस और आज़ाद हिंद फ़ौज। ईस्वी सन 1942 के हिंद छोड़ो के साथ साथ ये हिंदुस्तानी अवाम की बहादुरी और हुसूल आज़ादी के जज्बे को उजागर करने वाला एक अहम तरीन इनकलाब था। आज़ाद हिंद फ़ौज के लीडर जो थे वो सुभाष चंद्र बोस थे। उनकी रहनुमाई चल, उनकी रहनुमाई में ही चलने वाली इस तहरीक को हिंदुस्तानी तारीख़ में एक अहम मुकाम हासिल है। इन्होंने आज़ाद हिंद फ़ौज की एक बुनियाद डाली थी। उन्होंने इस तहरीक को बढ़ावा दिया था आज़ादी के लिए। सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस को छोड़कर, सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस को छोड़कर फॉरवर्ड ब्लॉक की बुनियाद डाली। अंडरलाइन करना है आपको, फॉरवर्ड ब्लॉक की बुनियाद डाली। अंग्रेज़ सरकार ने उन्हें गिरफ़्तार करके नज़रबंद कर दिया। इस वक्त अंग्रेज़ सरकार, हम देख रहे थे कि कोई भी जो भारत को आज़ादी के हक़ में बात करे या फिर उसके लिए लोगों को जाकर करे, रहनुमा बन जाए, तो ब्रिटिश सरकार उनको किसी भी तरह से काबू करने की कोशिश कर रही थी और इसीलिए उन्होंने सुभाष चंद्र बोस को गिरफ़्तार करके नज़र कैद कर लिया। लेकिन सुभाष चंद्र बोस इस छोटे से बात पर हार मानने वाले तो नहीं थे। उनका तो बड़ा मकसद था कि उन्हें भारत को किसी भी तरह से एनी how आज़ादी तो दिलवानी ही है। उन्होंने क्या किया, सुभाष चंद्र बोस को जैसे ही मुनासिब मौका मिला, सुभाष चंद्र बोस ने जेल से छूटकर मुल्क के बाहर निकल गए। वो जर्मनी पहुँचे और भारत की जंग आज़ादी के लिए मदद तलब की। वहाँ से जापान की मदद करने के लिए, तलब करने के लिए, जापान की मदद हासिल करने के लिए वो जापान गए। भारत की आज़ादी के लिए लश्कर तैयार करने के लिए सिंगापुर में रास बिहारी बोस की मदद से आज़ाद हिंद फ़ौज के वो लीडर बने। इन्होंने फ़ौज तैयार करने के लिए इधर मतलब अलग अलग मुल्क के से उन्होंने मदद तलब की, जो वाकई में मदद हासिल भी हुई। सुभाष चंद्र बोस ने, जनरल मोहन सिंह ने हिंदुस्तानी फ़ौज का एक दस्ता तैयार करके आज़ाद हिंद फ़ौज की तश्कील की। इन्होंने पूरा फ़ौज के लिए जितने एक दस्ता पूरा तैयार किया और वो आज़ाद हिंद फ़ौज की तश्कील हुई। उन्होंने जय हिंद का नारा देकर आज़ाद हिंद फ़ौज की कार्रवाई शुरू की। जनरल मोहन सिंह ने सुभाष चंद्र बोस बर्मा के मुकाम से भारत पर हमला करने के हक़ में थे।
हाँ, भारत पर हमला क्यों कर रहे थे? बिकॉज़ किसी भी तरह से ब्रिटिश हुकूमत को वहाँ से हटाना है। हालांकि दूसरी आलमी जंग अज़ीम में जापान की शिकस्त होने की वजह से आज़ाद हिंद फ़ौज शिकस्त खा गई। दूसरी जंग अज़ीम में जापान जो है वो हार गया था और इसीलिए जो जापान से मदद तलब की थी तो उसका असर आज़ाद हिंद फ़ौज पर भी पड़ा। इसी सिलसिले में सुभाष चंद्र बोस टोक्यो जाने के वक्त रास्ते में हवाई हादसे में वफ़ात पा गए। हालांकि आज भी ये हल ना हो पाने वाला एक राज़ है कि सुभाष चंद्र के बोस की मौत हुई कैसे थी, ये भी एक राज़ है। अंग्रेज़ सरकार ने आज़ाद हिंद फ़ौज के तीन अहम सिपह सालार जनरल जनरल शाहनवाज़, जनरल गुरुदयाल सिंह ढिल्लों और जनरल प्रेम सहगल पर दिल्ली में लाल किले में मुकदमा दायर किया। उसके ख़िलाफ़ हिंदुस्तानियों ने मुज़ाहिरे शुरू किए, क्योंकि ये जो तीन सिपह सालार थे, अहम सिपह सालार थे, वो भारत को आज़ादी दिलाने के लिए काम कर रहे थे और उन्हें कैद कर दिया गया था और उनके ऊपर मुकदमे चल रहे थे। इसीलिए हिंदुस्तानियों ने मुज़ाहिरे ज़ाहिर किए और आखिरकार आज़ाद हिंद फ़ौज के इन अफसरों को बरी कर दिया गया। यहाँ पर धीरे धीरे जो भारत के जितने भी मुतालबा थे वो धीरे धीरे कबूल कर रहे थे, बिकॉज़ उनके पास और कोई चारा नहीं था, कोई ऑप्शन ही नहीं था अंग्रेज़ों के पास। इसीलिए अब जो भारत को आज़ादी दिलाने के लिए जो तहरीक थी वो बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल पर आ चुकी थी, ऐसा हम कह सकते हैं। यहाँ पर ये बात भी नोटिस करना ज़रूरी है कि भारत जो एक तरफ आज़ादी की ओर जा रहा था, वहीं पर भारत में एक फ़िरका वारियत का बीज भी उभर रहा था। इसी के बाद आज़ाद हिंद फ़ौज के बाद जो है वो है हिंद में फ़िरका वारियत का उभरना। फ़िरका वारियत यानी कि अपना फ़िरका, जो एक ईगो कह सकते हैं हम, फ़िरका वारियत का उभरना, ज़ात पात का, मज़हब का एक दूसरे से अलग होना, ये चीज़ें भारत में भले ही आज़ादी की ओर भारत जा रहा था, लेकिन कुछ ये चीज़ें भी सामने आ रही थी। और इसी के नतीजे में क्या हुआ, हिंदुस्तान की तकसीम हुई, भारत का भारत दो हिस्सों में तकसीम हुआ। तो आइए अब देखते हैं हिंद में फ़िरका वारियत का उभरना, फैलाव और तकसीम हिंद। भारत में फ़िरका वारियत जैसे ही उभरा उसका फैलाव हुआ और जो है वो वहाँ के लोगों में हिंदू हिंदू और मुस्लिम में लोगों में खाई बनती गई और गहरी खाई इतनी हो गई कि जो है तकसीम, मतलब नतीजा यही निकला कि भारत की तकसीम करनी पड़ी। ये तो हम सब जानते ही हैं। किस तरह से हुआ उसको समझते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान, इस तरह से भारत दो हिस्सों में तकसीम हुआ था, लेकिन क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, उसे हम पढ़ेंगे, उसे हम समझेंगे।
इसी सन अठारह सत्तावन के बाद भारत में अंग्रेज़ों ने फूट डालो और हुकूमत करो के कौल के मुताबिक मुसलमानों को अपनी तरफ़ ढालने की कोशिश की। अठारह सौ सत्तावन का जो फ़ेमस गदर है, आई होप कि आप सब नहीं भूले होंगे। अठारह सौ सत्तावन के गदर के बाद ऐसा देखा जाए तो नॉर्मली अंग्रेज़ सरकार की, अंग्रेज़ हुकूमत की यही पॉलिसी थी, फूट डालो और राज करो। दो लोगों को बीच में लड़वा कर वो खुद राज करना चाहते थे और यही उनकी पॉलिसी थी। इसी के सिलसिले में उन्होंने क्या किया था कि मुसलमानों को वो अपनी तरफ़ ढालने की कोशिश कर रहे थे और इसी में हमने देखा कि उन्होंने एक मुस्लिम लीग के क़याम की मंजूरी दे दी थी। और इसी सिलसिले में क्या हुआ था, भारत मुस्लिम और हिंदुस्तान और हिंदू और मुस्लिम, ये दोनों के बीच का जो है वो फासला बढ़ता जा रहा था। इन उन्नीसवीं सदी के अवाखिर में भारत में फ़िरका वारियत को फ़रोग़ हासिल हुआ। जंग आज़ादी के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरा साबित हुई। फ़िरका वारियत एक तर्ज़ फ़िक्र है और उनके बमूजब भारत में हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई अलग अलग मसलक है, अलग मज़हब है, उनके मुफाद में जुदा जुदा है। हिंदुस्तानी कौम नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं। हिंदुस्तानी एक जो हम कह सकते हैं कि हिंदुस्तानी होने का होने का एक जो जज्बा होता है वो भारतीयों में कम नज़र आ रहा था। मज़हब को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जा रही थी, ज़ात को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जा रही थी और इसी सिचुएशन में भारत में फ़िरका वारियत का उभरना, उसका फैलाव करना हो जाना, ये तो तय ही था। फ़िरका वारियत को ब्रिटिश हुकूमत की वजह से फ़रोग़ हासिल हुआ। अब जो फ़िरका वारियत है तो वो कनेक्ट हो रही थी अंग्रेज़ सरकार की पॉलिसी के मुताबिक लड़ाओ और राज करो। उन्होंने मुसलमानों को अलग मज़हब और कौम का दर्जा देकर हिंदुओं से अलग करने की ज़हनियत पैदा करने का काम किया। जी हाँ, हिंदू और मुस्लिमों में दोनों अलग अलग कौम, अलग अलग मज़हब के ही ये जो एक बीज बोया गया था वो भी अंग्रेज़ों के ज़रिए ही बोया गया था। इस सरगर्मी में सर सैयद अहमद खां अहम तरीन शख्स थे। सर सैयद अहमद खां, जिन्हें हम बखूबी जानते हैं, वो ये तस्लीम करते थे कि इस मुस्लिमों मुसलमानों ने के मुल्की हुकूक़ हिंदुओं से मुख्तलिफ़ है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के उनके ख़यालात की तस्दीक करने का काम अमल में लाती। अठारह सौ पंचासी में ऑल इंडिया कांग्रेस पार्टी के क़याम के वक्त उन्होंने उसकी मुखालिफत की। वो तस्लीम करते थे कि ब्रिटिश हुकूमत ख़त्म हो जा होने की वजह से हिंदू अक्सरियत के हाथ में हुकूमत चली जाएगी और मुसलमानों को नुकसान करेगी। भारत में हिंदुस्तानी हिंदुओं की अक्सरियत ज़्यादा थी और उनका मानना ये था कि ब्रिटिश हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, लेकिन जो हुकूमत है वो किसके हाथों में चलाएगी, चली जाएगी? हिंदुओं के हाथों में और मुसलमान को नुकसान करेगी। जबकि फ़िरका वारियत की फ़रोग़ के ज़िम्मेदार मुसलमानों की नाख्वानदगी और इल्म की कमी थी। फ़िरका वारियत की मेन वजह क्या थी? मुसलमानों की नाख्वानदगी और इल्म की कमी। जी हाँ, आज के ज़माने में हम देखें तब भी मुसलमानों में एजुकेशन की कमी बहुत ही कम है और पहले के ज़माने भी मुसलमानों में एजुकेशन का लेवल बहुत कम था और यही एक वजह थी फ़िरका वारियत की। उन्नीसवीं सदी की इब्तिदा से ही हिंदू मगरबी इल्म और साइंस से मुंसलिक थे, जबकि मुस्लिम नाख्वानदा रह गए। मुसलमानों ने उस वक्त भी साइंस और टेक्नोलॉजी में इतना इंटरेस्ट नहीं लिया था। सरकारी मुलाजिमतों, तिजारत और रोज़गार वगैरह की सरगर्मी और सनअतों में भी वो हिंदुओं के मुकाबले बहुत पीछे थे। इन वजूहात की बिना पर वो गैर महफूज होने का एहसास रखते थे। ये सरगर्मी उस वक्त नुक्ता उरूज पर पहुँची जब तालीम याफ्ता मुसलमानों, मुस्लिम नवाबों और ज़मींदारों ने जनाब आगा खां ढाके के मोहसिन मुल्क की रहनुमाई में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद डाली। हमने बात की थी कि मुस्लिम लीग की बुनियाद से ही हिंदू और मुसलमान के बीच का जो फासला था वो बढ़ने लगा था। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि मुस्लिम लीग की बुनियाद कब डाली गई थी। क्वेश्चन रिपीट कर रही हूँ कि मुस्लिम लीग की बुनियाद कब डाली गई थी, ये आपको सेक्शन कमेंट बॉक्स में बताना है। 1909 के कानून के तहत उनको अलग इंतखाबात की मंजूरी दी गई और बदेसी हुकूमत को उन्होंने ज़्यादा कट्टर बना दिया। वो कई कौमी तहरीकात से दूर रहे। मुस्लिम लीग इनके इकदामात की वजह से मुहिब्बुल वतन मुसलमान अलग थलग रहे। कई मुस्लिम कौम परस्तों ने जंग आज़ादी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, लाइक मौलाना आज़ाद ऐसे ही एक रवादार और मुहब्बुल वतन मुसलमान थे, जबकि मुस्लिम लीग आहिस्ता आहिस्ता ताकतवर बनती जा रही थी। और इसी अरसे में पंजाब में हिंदू महासभा का क़याम अमल में आया। उन्होंने अव्वल हिंदू फिर हिंदुस्तानी का नारा दिया। इस चीज़ को अंडरलाइन कीजिए। उन्होंने अव्वल हिंदू फिर हिंदुस्तानी का नारा दिया और उस वक्त में कासिम बाज़ार के महाराजा की रहनुमाई में ऑल इंडिया हिंदू महासभा की तंजीम डाली गई। नतीजा ये हुआ कि मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान जो फासला था, जो खाई थी, वो बढ़ती जा रही थी। ऐसे हालात में सिचुएशन ये हो गई कि मोहम्मद अली जिन्ना कांग्रेस के मुखालिफ बन गए, वो ज़्यादा से ज़्यादा कट्टर बन गए। उन्होंने कहा कि हिंदू और मुसलमान दोनों अलग अलग कौमें हैं, वो कभी भी मुत्तहद होकर नहीं रह सकते। मुस्लिम लीग ने करारदाद मंजूर की करके आज़ादी के बाद मुल्क को तकसीम करके पाकिस्तान नाम का एक अलग मुल्क मुसलमानों को दिया जाने का मुतालबा किया। हमने पहले भी देखा कि कहा जाता है कि मुसलमान, हिंदू और मुस्लिम के लिए पाकिस्तान और हिंदुस्तान बनाने का जो एक बीज था वो मोहम्मद अली जिन्ना नहीं, बल्कि मॉर्ले मिंटो ने जो मुस्लिम लीग के लिए एक पेशकश रखी थी मुसलमानों के सामने, उसको हम कह सकते हैं। हिंदू महासभा जैसी हिंदू तंजीमें मुस्लिम लीग की तरह फ़िरका पसंद बनने लगी। उन्होंने भी दो मुल्की नज़रिया तस्लीम कर लिया। अब यहाँ पर हिंदू और मुसलमानों जो अलग अलग कौमें साबित हो रही थी, उन्होंने इस बात को तस्लीम करना शुरू कर दिया। इस तरह फ़िरका वारियत।
को दो फ़रीक तस्लीम कर, करते रहे। इस वजह से दोनों के दरमियान तफ़र्रुका बढ़ता गया। हालात कुछ ऐसे बनने लगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस, छियालीस और सैंतालीस के दरमियान हिंदू और मुसलमानों के दरमियान खाई और गहती हो, गहरी होती गई। कैबिनेट मिशन आने के बाद सन ईस्वी सन उन्नीस सौ छियासी में मुस्लिम लीग ने बराह रास्त इकदाम मनवाने की इब्तिदा की और नतीजा ये हुआ कि भारत में बड़े पैमाने पर कौमी फ़सादात रूनुमा हुए। ख़ास तौर से मशरक़ी बंगाल की नोआखली में कौमी फ़सादात का नंगा नाच नाचा गया। कई बेकसूर अफराद को हलाक किया गया। महात्मा गांधी जी ने वहाँ पहुँच कर भी बज़ात ख़ुद हालात को काबू में लाने की कोशिश की। माउंटबेटन के तीन जून के मंसूबे के तहत आखिरकार मुस्लिम लीग का मुतालबा तस्लीम किया गया और आज़ादी के वक्त भारत की तकसीम हुई। इस तरह से माउंटबेटन के तीन जून के मंसूबों के तहत आज़ादी के वक्त भारत की तकसीम हुई हिंदुस्तान और पाकिस्तान के नाम पर। सो इस तरह से भारत को आज़ादी दिलाने के बाद भारत में जो फ़िरका वारियत का जो एक जहर उभर रहा था और फैल रहा था, उसी के नतीजे में तकसीम हिंद हुआ। थियरी को समझिए, ध्यान से समझिए, लाइक स्टोरी टाइप ही है, उसको उसी तरह से समझने की कोशिश कीजिए और जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको नोट डाउन कीजिए, अंडरलाइन कीजिए। Thank you.